हेलो दोस्तो आप सभी कैसे हो मैं आसा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे आप सभी का स्वागत है मेरे आज के एक और नए विलोग में दोस्तो आज का विलोग थोड़ा important होने वाला है क्योंकि आज के विलोग में मैं आप सभी को दिल्ले NCR के परमुक मंदिरों में से एक बाबा मौन राम के काली कोली दाम के दर्सन कराने वाला हूं साथ ये साथ मैं आप सभी को बाबा महुनराम की जो पाड़ी के उपर जो पवित्तर गोफा है बाबा को जो दुना है बाबा को जो तालाव है और बाबा के जो नीले वोड़े के पेरोवे क्रू के निसान है और पहड़ी के उपर सनी देव जी का मंदिर है, अनमान जी का मंदिर है, बाबा का मेला कब भरता है, बाबा का जो नया मंदिर जो निर्मान की जो जानकारी सामने आ रही है, उसके बारे में भी मैं आप सभी को इस वीडियो के माद्यम से संपूर्ण जानकारी देने वाला तो आप सभी मेरी इस वीडियो को लाश तक जरूर देखना तो दोस्तो चलते हैं बाबा महुन राम के दर्सन करने के लिए दोस्तो मेरे साथ जा रहे है लाला भाई मेर ओ लाला भाई महुन राम के दर्सन करने के लिए अब निकल पड़े है तो ये रहे लाला भाई जोर से बोलो जै बाबा महुन राम की तो अब निकलते हैं बाबा महुन राम के दर्सन करने के लिए काली खोली धाम दोस्तो अब हम बाबा महुन राम के मंदिर पहुच गए है दोस्तो बाबा महुन राम का ये मंदिर 350 सालों से भी जादा पुराना है और जो बाबा महुन राम के मंदिर पर जो मेला लगता है वो साल में एक बार खुली के दिन लगता है एक बार रक्षा बंदन के दिन लगता है और महीने की दोज पर भी यहाँ पर लाको सरदालू बाबा महुनराम के दरसन करने के लिए आते हैं बाबा महुनराम का मंदिर भवे तरीका से बाबा महुनराम के मंदिर को सजाया रहा है दोस्तो अब मैं आप सभी को बाबा के दर्शन कराता हूँ बाबा की ये दिवे जोती निरंतर बराबर चलती रहती है दोस्तो अब पहाडी के उपर चलते हैं पहाडी के उपर बाबा मौन राम की दिवे वे पवितर गुफा बनी हुई है बाबा का जो गोड़ा है नी लगोड़ा उनके खुरोवे पेरों के निसान बने हिये है बाबा का दोना है बाबा का तालाव है वे मैं आप सभी को अनुमान जी वे सनी देव जी के भी दर्शन कराऊंगा दोस्तो पहड़ी के उपर जो ये बाबा का जो ये परकमा मारग है ये तीन से चाल किलोमीटर का जो ये परकमा मारग है किसी मारग पे सरद्दालू अपने मकान बनाते हैं जैसे लाला भाई ने भी अपना मकान बनाया है दोस्तो वो आगे चलते हैं दोस्तों सामने देख सकते हो यहाँ पर सनी देव जी का भी मंदिर है दोस्तों यहाँ पर पहाड़ी के उपर हनुमान जी का भी मंदिर बना हुआ है आप सभी देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर पहाड़ी के उपर एक मंदिर बना हुआ है बाबा मोंडराम का यहीं पर बाबा मोंडराम का दोना है और यहीं पर ही बाबा का जो तालाब है बाबा के जो दोना है बाबा के मंदिर के दोने के पास ही यह तालाब बना हुआ है यह यह बाई यह बाई जाएगे वादी है मोसमेशी तरा को आप डालते हैं वड़ी बूडीन पर क्यों डलवारे हों तो डाल रहे थे मादी जबी मादी सुट्रिया पर देख रहे हैं आप किसमत तक पर वादी है इस में बताते हैं कि पेशे मिल जाते हैं डालते हैं तो डालो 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 देखो आप डाल करें पेशा मिल गातो थोड़ो अच्छो अच्छो लग रहता हैं कि अपना किसमा पाजमाते हैं कि अपने बल्यों उतारो नहीं बिनों बल्यों से हाथ ही डालनो पैसा इतनी है जिए में डालते पहले डाल के निकलने के चौंग चाहते है तो अच्छी बात निकल लो दिखाना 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 हमारे लाला भाई भी ट्राई करेंगे यह बार दिखाना एक कशिका डाल रहे हो दोग देखते कौंसा निकलता हूं अब देखे वही मिला दूसरा है जिए अब जादा करें देखे अब आखे अब लाला तो देखे भी ट्राई मार वही बार अब शिमार उसरे में दालना दूसरे में अब वहीं अब टीक लाला मिलता हो गया थीक अब यह यह उसरे डालता है हमें ना मिले हैं में लिदा हिसमें टाला तो जाल दोड है कि अदीन आ पोचे वाई ये रहा है इसमें लेट बेलेट के सारे निकालते हैं इसमें आदी ना पहुंशता है ना पहुंचे बाई नीज चलागा रुपिया बहुत गहर हो है तो बाई तुमना तो शेरोपद रखका दिन मैने तन्या बढ़ा दिया वहन देता यह जाद है काली है बुष्ट यार हम यह हाथ पे जाद और जागरें चलो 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 तहीं ता निकला दोस्तों यहां पर हमको एक भाई मिले हैं एक बार भाई से मुहन बाबा का जो यह मंदिर है इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं क्या नाम भाई आपका? में नाम सुन्दगुआ भाई जो यह मंदिर है मुहन बाबा का इसमें जो मेडा लगता हो कब-कब लगता है? यह बताते हैं जो भी लोग बाबा से शच्चे मनभाव से मांगते हैं पूरी होती है लोगवाग पने 551 पर सार वाटते हैं बंदारों भी चलता है उसमाने करना है इसे बात में बंदारे की वह इसता है यहां पर हो जाती है बंदीर बनाने का फिलान है सब से मसला है करता है इसे बाइड़ी बात में बहुत है इसा भीया मंदीर बनाने का पिलान है कितना बड़ा मंदीर बनेगा जैसे कि वहां बना ना आपे ख़ड़ुश्याम बनेगा काफी और आगे जो वाले मैंने केट है वहां पे चाहद लाइन बनेंगी जी आस्तरों के लिए आने आने के लिए भी जिसके दिक्कत नहीं हुए अच्छी तरह सबस्ता दरेगी बहुत तो भाई आपने इसके बारे में बताया आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जै बाबा महन राम की